परम पूज्य संत swami shradhanand जी महाराज का सत्संग सबसे पहले सुनने के लिए हमारे YouTube channel यथार्थ वाणी को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं।
ओम श्री सद्गुरुदेव भगवान की जय। गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेवो गुरुदेवो महेश्वरः। गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। मोसमदीनन दीनहित तुम समान रघुबीर। अस बिचारी रघुवंशमणि हरहु विषम भव भीर। जयनाथ हित हम परने हूँ तो करी कृपा मोहि बर देहूँ। जो स्वरूप बस शिव मन माही जहि कारण मुनि जतन कराही। सो स्वरूप कहूँ भरी लोचन, कृपा करहु प्रण तारती मोचन। श्री राम जय राम, जय जय राम। श्री राम जय राम, जय जय राम। धन्यवती जुबती जग सोई, रघुपति भगत जासु सुत होई। न तरु बांझ भली बाद बियानी, राम विमुख सुत ते हित जानी। एक धर्म एक व्रत नेमा, काय बचन मन पति पद प्रेमा। धर्म न दूसर सत्य समाना, आगम निगम पुराण बखाना। धर्म एक जग महु नहीं दूजा, मन क्रम बचन विप्रपद पूजा। श्री राम जय राम, जय जय राम। श्री राम जय राम, जय जय राम। कबीराओ नर अंध हैं, गुरु को कहते और। हरि रूठे गुरु ठौर हैं, गुरु रूठे नहीं ठौर।
कबीर मन निर्मल भया, जैसे गंगा नीर। पाछे लागे हरि फिरे। कत कबीर कबीर। कबीरा गर्वन कीजिए, काल गहे हैं केस। ना जाने कब मारी हैं, क्या घर क्या परदेस। रामचंद्र के भजन बिनु जो पद निर्वाण। ज्ञानवंत अपि सोपि नर, पशु बिन पशु बिन पूछ बिखान। सुख में सुमिरन ना किया, दुख में किया तू याद। कह कबीर वादास की, कौन सुने फरियाद। बारी मथे घृत होई बरु, सिकता ते बरु तेल। बिनु हरि भजन न भव तरिय, यह सिद्धांत पे बोलिए श्री सदगुरुदेव भगवान की जय। श्री रामचरितमानस हिंदी टीका, लंका कांड, मेघनाथ को लक्ष्मण जी ने मारा, उसके बाद उसका पिता रावण भगवान से जो प्रमुख वैरी था वह लड़ने गया, भगवान ने उसे भी मारा। उसके बाद मंदोदरी ने बहुत विलाप किया, फिर भगवान ने विभीषण को राज्य पाठ दिलवाया और उसके बाद गोस्वामी जी आगे लिखते हैं कि हनुमान जी ने कहा, कि हे माता, कौशलपत भगवान श्री राम जी सब प्रकार से सकुशल हैं। उन्होंने संग्राम में दस सिर वाले रावण को जीत लिया और उसको अपने धाम भेज दिया। विभीषण ने अचल राज्य भी प्राप्त कर लिया। हनुमान जी के वचन सुनकर माता जानकी के हृदय में अत्यंत हर्ष हुआ। माता जानकी के हृदय में अत्यंत सुख हुआ, उनका शरीर पुलकित हो गया और नेत्रों में आनंद आश्रुओं का जल छा आया। वे बार बार कहती हैं, हे हनुमान, हे सुत, मैं तुझे क्या दूं? इस वाणी अर्थात समाचार के समान तीनों लोकों में कुछ भी नहीं है। हनुमान जी ने कहा, हे माता सुनिए, मैंने आज निसंदेह ही सारे जगत का राज्य पा लिया। जो मैं रण में शत्रु सेना को जीतकर भाई सहित निर्विकार प्रभु श्री रामचंद्र जी को देख रहा हूँ। माता जानकी ने कहा, माता जानकी ने कहा, हे पुत्र सुन, समस्त सद्गुण तेरे हृदय में बसें और हे हनुमान, शेष अर्थात लक्ष्मण जी सहित कौशलपति प्रभु सदा तुझ पर प्रसन्न रहे। हे तात, अब तुम वही उपाय करो जिससे मैं इन नेत्रों से प्रभु के कोमल श्याम शरीर के दर्शन कर सकूं। तब श्री रामचंद्र जी के पास जाकर हनुमान जी ने माता जानकी का कुशल समाचार सुनाया। सूर्य कुलभूषण भगवान श्री राम जी ने संदेश सुनकर युवराज अंगद और विभीषण को बुला लिया और कहा, हे पवन पुत्र, हनुमान जी के साथ जाओ और जानकी को आदर सहित ले आओ। वे सब तुरंत वहां गए जहां माता सीता जी थीं। सब की सब राक्षसियां नम्रता पूर्वक उनकी सेवा सेवा करती हैं। विभीषण जी शीघ्र ही उन लोगों को समझा दिए। उन्होंने बहुत प्रकार से सीता जी को स्नान कराया, बहुत प्रकार से गहने पहनाए, फिर एक सुंदर पालकी सजाकर ले आई। सीता जी प्रसन्न होकर प्रसन्न होकर सुख के धाम प्रियतम भगवान श्री रामचंद्र जी का स्मरण करके उस पर हर्ष के साथ चढ़ी। चारों ओर हाथों में छड़ी रक्षक चले। सबके मन में परम उत्साह उमंग है। रिच्छ बानर सब दर्शन करने के लिए आए, तब रक्षक क्रोध करके उनको रोकने दौड़े। भगवान श्री राम तब भगवान श्री रामचंद्र जी ने कहा, हे मित्र, मेरा कहना मानो और सीता को पैदल ले जाओ, जिससे बानर उसको माता की तरह देखें। गोसाई श्री राम जी ने हंसकर ऐसा कहा, प्रभु के वचन सुनकर रिच्छ बानर हर्षित हो गए। आकाश से देवताओं ने बहुत से पुष्प बरसाए। सीता जी के असली स्वरूप को पहले अग्नि में रखा था, अब भीतर के साक्षी भगवान उनको प्रकट करना चाहते हैं। इसी कारण करुणा के भंडार श्री राम जी ने लीला से कुछ कड़े वचन कहे, जिसे सुनकर राक्षसियां विषाद करने लगी। प्रभु के वचनों को मन वचन, मन और वचन से, कर्म से पवित्र माता जानकी बोली, हे लक्ष्मण, तुम मेरे धर्म के नेगी अर्थात धर्माचरण में सहायक बनो और तुरंत आग तैयार करो। श्री सीता जी की विरह, विवेक, धर्म और नीति से नीति से मिश्रित वाणी सुनकर लक्ष्मण जी के नेत्रों में विषाद के आंसू भर आए। वे दोनों हाथ जोड़ खड़े रहे। वे भी प्रभु से कुछ नहीं कह सकते। फिर श्री रामचंद्र जी का रुख देकर देखकर दौड़े और आग तैयार करके बहुत सी लकड़ी ले आए। अग्नि को खूब बढ़ी हुई देखकर माता जानकी के हृदय में हर्ष हुआ, उन्हें भय कुछ भी नहीं हुआ। सीता जी ने लीला से कहा, यदि मन वचन और कर्म से मेरे हृदय में श्री रघुवीर को छोड़कर दूसरी गति अर्थात किसी अन्य का आश्रय नहीं है, तो हे अग्निदेव, जो सबके मन की गति जानते हैं, मेरे मन की गति जानकर मेरे लिए चंदन के समान शीतल हो जाइए। प्रभु श्री राम जी का स्मरण करके और उनके चरण महादेव जी के द्वारा वंदित हैं तथा जिनमें सीता जी की अत्यंत विशुद्ध प्रीति है, उन कौशल पथ की जय बोलकर जानकी जी ने चंदन के समान शीतल हुई अग्नि में प्रवेश किया। प्रतिबिंब अर्थात माता सीता जी की छाया मूर्ति और उनका लौकिक कलंक प्रचंड अग्नि में जल गए। प्रभु के इन चरित्रों को किसी ने नहीं जाना। देवता सिद्ध और मुनि सब आकाश में देख करके खड़े हैं, देवता लोग पुष्प बरसा रहे हैं। तब अग्नि ने शरीर धारण करके वेदों में जगत प्रसिद्ध वास्तविक माता सीता जी का हाथ पकड़ उन्हें प्रभु हाथ पकड़ उन्हें प्रभु श्री रामचंद्र जी को वैसे ही समर्पित किया जैसे क्षीर सागर ने विष्णु भगवान को लक्ष्मी समर्पित की थी। वे सीता जी श्री रामचंद्र जी के वाम भाग में विराजित हुई। उनकी उत्तम शोभा अत्यंत ही सुंदर है, मानो नए खिले हुए नीले कमल के पास सोने के कमल की कली सुशोभित हो। देवता हर्षित होकर फूल बरसाने लगे, आकाश में डंके बजने लगे, किन्नर गाने लगे, विमानों पर चढ़ी अप्सराएं नाचने लगी। श्री जानकी सहित प्रभु श्री रामचंद्र जी अपरिमित और अपार शोभा देखकर रिच्छ बानर हर्षित हो गए और सुख के सागर भगवान श्री रामचंद्र जी की जय बोलने लगे। तब श्री रघुनाथ जी की आज्ञा पाकर इंद्र का सारथी मातल चरणों में सिर नवाकर जो राम रावण में युद्ध के लिए रथ लेकर के आया था वह चला गया। तदंतर स्वार्थी देवता आए, वे ऐसे वचन कहे मानो बड़े परमार्थी हों। देवता कहते हैं, हे दीन बंधु, हे दयालु रघुराज, हे परम देव, आपने देवताओं पर बड़ी दया की। विश्व के द्रोह में तत्पर यह दुष्ट कामी और कुमार्ग पर चलने वाला रावण अपने ही पाप से नष्ट हो गया। आप समरूप ब्रह्म अविनाशी नित्य एक रस स्वभाव से ही उदासीन, शत्रु मित्र भाव रहित अखंड निर्गुण मायिक गुणों से रहित, अजन्मा निष्पाप निर्विकार अजय अमोघ शक्ति, अर्थात जिनकी शक्ति कभी व्यर्थ नहीं होती। और हे दयामय, आपने ही मत्स्य कच्छप बराह नरसिंह वामन और परशुराम के शरीर धारण किए। हे नाथ, जब जब देवताओं ने दुख पाया, तब तब अनेकों शरीर धारण करके आपने ही उनके दुख को हरा, नाश किया। यह दुष्ट मलिन हृदय देवताओं का नित्य शत्रु, काम लोभ और मद के परायण तथा अत्यंत क्रोधी था। ऐसे अधमों के शिरोमणि ने भी आप उनको परम गति प्रदान किए। इस बात का हमारे मन में आश्चर्य हुआ। हम देवता श्रेष्ठ अधिकारी होकर भी स्वार्थ परायण हो आपकी भक्ति को भुलाकर निरंतर भव सागर के प्रवाह अर्थात जन्म मृत्यु के चक्र में पड़े हैं। अब हे प्रभु, हम आपकी शरण में आए हैं, आप हमें मुक्ति दीजिए और हमारे दुर्गुणों को हर हमारी रक्षा कीजिए। विनती करके देवता और सिद्ध सब जहां तहां हाथ जोड़े खड़े हैं। तब अत्यंत प्रेम से पुलकित शरीर होकर ब्रह्मा जी स्तुति करने लगे। हे नित्य सुखधाम और हे दुख को हरने वाले हरि, हे धनुष बाण धारण करने वाले रघुनाथ जी, आपकी जय हो। हे प्रभु, आप भव अर्थात जन्म भव मरण रूपी हाथी को विदीर्ण करने के लिए सिंह के समान हे नाथ, हे सर्वव्यापक, आप गुणों के समुद्र और परम चतुर हैं। आपके शरीर की अनेकों कामदेवों के समान परंतु अनुपम छवि है। सिद्ध मुनीश्वर और कवि आपके गुण गाते रहते हैं। आपका यश पवित्र है। आपने रावण रूपी महासर्प को गरुड़ की तरह क्रोध करके पकड़ लिया। हे प्रभु, आप सेवकों को आनंद देने वाले, शोक और भय का नाश करने वाले, सदा क्रोध रहित और नित्य ज्ञान स्वरूप हैं। आपका अवतार श्रेष्ठ अपार दिव्य गुणों वाला, पृथ्वी पर भार उतारने वाला और ज्ञान का प्रकाश फैलाने वाला है। किंतु अवतार लेने पर भी आप नित्य अजन्मा व्यापक एक अर्थात अद्वितीय और अनादि हैं। हे करुणा की खान प्रभु, मैं आपके बड़े ही हर्ष के साथ, भावना के साथ दंडवत प्रणाम नमस्कार करता हूँ। हे रघुकुल के आभूषण, हे दूषण, राक्षसों को मारने वाले तथा हे समस्त दोषों को हरने वाले विभीषण, दीन था, उसे आपने लंका का राजा बना दिया। हे गुण और ज्ञान के भंडार, हे मान रहित, हे अजन्मा व्यापक और माइक विकारों से रहित प्रभु श्री राम जी, मैं आपको नित्य नमस्कार करता हूँ। आपके भुजदंडों का प्रताप और बल प्रचंड है। दुष्ट समूह के नाश करने में आप आप परम निपुण हैं। हे बिना ही कारण दीनों पर दया करने वाले, उनका हित करने वाले और शोभा के धाम, मैं श्री जानकी सहित आपको नमस्कार करता हूँ। आप भवसागर से तारने वाले हैं। कारण रूपा प्रकृति और कार्य रूप जगत दोनों से परे और मन से उत्पन्न होने वाले कठिन दोषों को हरने वाले हैं। आप मनोहर बाण धनुष और तरकस धारण करने वाले हैं। लाल कमल के समान रक्तवर्ण आपके नेत्र हैं। आप राजाओं में श्रेष्ठ, सुख के मंदिर सुंदर, श्री अर्थात लक्ष्मी जी के बल्लभ तथा मद अर्थात अहंकार, काम और झूठी ममता के नाश करने वाले हैं। आप अनिद्य या दोष रहित हैं, अखंड हैं, इंद्रियों के विषय नहीं हैं। सदा सर्वरूप होते हुए भी आप सब कभी हुए ही नहीं, ऐसा वेद कहते हैं। यह कोई दंत कथा अर्थात कोरी कल्पना नहीं है। जैसे सूर्य और सूर्य का प्रकाश अलग अलग है और अलग भी नहीं है, वैसे ही आप भी संसार से भिन्न तथा अभिन्न दोनों ही हैं। हे व्यापक भगवन, हे सब बानर, कृतार्थ रूप हैं ये सब, जो आदर पूर्वक ये आपका दर्शन कर रहे हैं। और हे हरि, हमारे अमर जीवन और दोष, अमर जीवन और देव अर्थात दिव्य शरीरों को धिक्कार है जो हम आपकी भक्ति से रहित हुए संसार अर्थात सांसारिक विषयों में भूले पड़े हैं। हे दीन दयालु, अब दया कीजिए और मेरी उस विभेद उत्पन्न करने वाली बुद्धि को हर लीजिए जिससे मैं विपरीत कर्म करता हूँ, और जो दुख है उसे सुख मानकर आनंदित विचरता हूँ। आप दुष्टों का खंडन करने वाले और पृथ्वी के रमणीय आभूषण हैं। आपके चरण कमल श्री शिव जी पार्वती द्वारा सेवित हैं। हे राजाओं के महाराज, मुझे यह वरदान दीजिए कि आपके चरण कमलों में मेरा सदा कल्याणदायक अत्यंत प्रेम हो। इस प्रकार ब्रह्मा जी ने अत्यंत प्रेम पुलकित शरीर से भगवान श्री रामचंद्र जी की वंदना की और छोटे भाई लक्ष्मण सहित प्रभु ने उनकी वंदना की और तब पिता ने उनको आशीर्वाद दिया, क्योंकि ब्रह्मा जी जब गए तो दशरथ जी भी वहाँ आ गए थे। दशरथ जी को भगवान श्री राम सहित लक्ष्मण जी ने प्रणाम किया। प्रभु श्री राम ने कहा, हे तात, यह आप सबके पुण्य का प्रभाव है जो मैंने अजय राक्षस को भी जीत लिया। पुत्र के वचन सुनकर दशरथ जी की अत्यंत प्रीति बढ़ गई, नेत्रों में जल छा गया, रोमावली खड़ी हो गई। प्रभु श्री रघुनाथ जी ने पहले अर्थात जीवित काल में प्रेम को विचार कर पिता की ओर देखकर और उन्हें अपने स्वरूप का दृढ़ ज्ञान करा दिया। हे उमा, दशरथ जी ने भेद भक्ति में अपना मन लगाया, इसी से उन्होंने कैलव्य मोक्ष नहीं पाया। माया रहित सच्चिदानंदमय स्वरूप भूत दिव्य गुणयुक्त सद्गुण स्वरूप की उपासना करने वाले भक्त इस प्रकार मोक्ष लेते भी नहीं, उनको श्री राम जी अपनी भक्ति देते हैं। प्रभु को इष्ट बुद्धि से बार बार प्रणाम करके दशरथ जी हर्षित होकर देवलोक चले गए। छोटे भाई लक्ष्मण सहित और माता जानकी सहित परम कुशल प्रभु कौशलाधीश की शोभा देखकर देवराज इंद्र मन में हर्षित होकर स्तुति करने लगा। देवराज इंद्र कहते हैं, शोभा के धाम शरणागत को विश्राम देने वाले, श्रेष्ठ तरकस धनुष और बाण को धारण करने वाले, प्रबल प्रतापी भुजदंडों वाले प्रभु श्री रामचंद्र जी की जय हो। हे खर और दूषण के शत्रु और राक्षसों की सेना को मर्दन करने वाले, आपकी जय हो। हे नाथ, आपने इस दुष्ट को मारा जिससे हम सब देवता सनाथ अर्थात सुरक्षित हो गए, नहीं तो इसके पहले अनाथ थे। हे भूमि का भार हरने वाले, हे अपार श्रेष्ठ महिमा वाले, आपकी जय हो। हे रावण के शत्रु, हे कृपालु, आपकी जय हो। आपने राक्षसों को बेहाल अर्थात तहस नहस कर दिया। लंकापति रावण को अपने बल का बहुत घमंड था। उसने देवता और गंधर्व सभी को अपने वश में कर लिया था और वह मुनि, सिद्ध, मनुष्य, पक्षी और नाग आदि सभी के हठ पूर्वक अर्थात हाथ धोकर पीछे पड़ गया था। वह दूसरों से द्रोह करने में तत्पर और अत्यंत दुष्ट था। उस पापी ने वैसा ही फल पाया। अब हे दीनों पर दया करने वाले, हे कमल के समान विशाल नेत्र वाले, सुनिए। मुझ अत्यंत अभि-, मुझे अत्यंत अभिमान था कि मेरे समान कोई नहीं है, पर अब प्रभु अर्थात आपके चरण कमलों के दर्शन करने से मेरे दुख का समूह नष्ट हो गया और मेरा अभिमान भी नष्ट हो गया। कोई उन निर्गुण ब्रह्म का ध्यान करते हैं जिन्हें वेद अव्यक्त निराकार कहते हैं। परंतु हे राम जी, मुझे तो आपका यह सगुण कौशल राज स्वरूप ही प्रिय लगता है। माता जानकी और छोटे भाई लक्ष्मण सहित मेरे हृदय में अपना घर बनाइए। हे रमा निवास, मुझे अपना दास समझिए और अपनी भक्ति दीजिए। हे रमा निवास, हे शरणागत के भय को हरने वाले और उसे सब प्रकार से सुख देने वाले, मुझे अपनी भक्ति दीजिए। हे कृपालु, अब मेरी और कृपा करके अर्थात कृपा दृष्टि से देखकर आज्ञा दीजिए कि मैं क्या सेवा करूं। इंद्र के प्रिय वचन सुनकर दीन दयालु भगवान ने बोला, हे देवराज सुनो, हमारे बालर भा, बानर भालू जिन्हें निशाचरों ने मार डाला है, पृथ्वी पर पड़े हैं। इन्होंने मेरे लिए अपने प्राण त्याग दिए। हे सुजान देवराज, इन सबको अमृत की वर्षा कर जिला दो। काक भुसुंडी जी महाराज कहते हैं, हे गरुण सुनिए, प्रभु के वचन सुन अत्यंत गहन अर्थात गूढ़ है। ज्ञानी मुनि ही जान सकते हैं। प्रभु श्री रामचंद्र जी त्रिलोकी को मारकर जिला सकते हैं। यहाँ तो उन्होंने केवल इंद्र को बड़ाई दी। इंद्र ने अमृत बरसाकर बानर भालुओं को जिला दिया। सब हर्षित होकर उठे और प्रभु के पास आए। अमृत की वर्षा दोनों ही दलों पर हुई, पर रिच्छ वानर तो जीवित हुए, लेकिन राक्षस नहीं। केवल राक्षसों के मन तो मरते समय राम आकार हो गए थे, अतः वे मुक्त हो गए, उनके भव बंधन छूट गए। किंतु बानर और भालू तो सब देवांश अर्थात भगवान की लीला के परिकर थे, इसलिए वे सब श्री रघुनाथ जी की इच्छा से जीवित हो गए। श्री रामचंद्र जी के समान दीनों का हित करने वाला कौन है, जिन्होंने सारे राक्षसों को मुक्त कर दिया। दुष्ट पापों के घर और कामी रावण ने भी वह गति पाई जिसे श्रेष्ठ मुनि भी नहीं पाते। फूलों की वर्षा करके सब देवता सुंदर विमानों पर चढ़ चढ़ के चले और सुअवसर जानकर सुजान भगवान शिवजी प्रभु श्री रामचंद्र जी के पास आए और परम प्रेम से दोनों हाथ जोड़कर कमल के समान नेत्रों में जल भर के पुलकित शरीर और गदगद वाणी से त्रिपुरारी शिव जी भगवान से विनती करने लगे। शिव जी ने कहा, हे रघुकुल के स्वामी रघुनंदन, सुंदर हाथों में श्रेष्ठ धनुष और सुंदर बाण धारण करने वाले, आप मेरी रक्षा कीजिए। आप महामोह रूपी मेघ समूह के उड़ाने के लिए प्रचंड पवन हैं। संशय रूपी वन को भस्म करने के लिए आप अग्नि हैं और देवताओं को आनंद देने के लिए आप परम प्रतापी सूर्य हैं। अंधकार को नाश करने के लिए विषय कामनाओं के समूह रूपी कमल नयन को नाश करने के लिए आप पाला हैं। आप उदार और मन से परे भवसागर को मथने के लिए मंदराचल पर्वत के समान हैं। आप हमारे परम भय को दूर कीजिए और हमें दुस्तर संसार सागर से पार कीजिए, ऐसा भगवान शिव बार बार कहते हैं। हे श्याम सुंदर शरीर, हे कमल नयन, हे दीन बंधु, हे शरणागत को दुख से छुड़ाने वाले, हे राजा रामचंद्र जी, आप छोटे भाई लक्ष्मण और जानकी सहित निरंतर मेरे हृदय में निवास कीजिए। आप मुनियों को आनंद देने वाले, पृथ्वी मंडल के भूषण, तुलसीदास जी के प्रभु और भय का नाश करने वाले हैं। हे नाथ, जब अयोध्यापुरी में आपका राज तिलक होगा, तब हे कृपा सागर, मैं आपकी उदार लीला देखने आऊँगा। जब शिवजी विनती करके चले गए, तब विभीषण प्रभु के पास आए और चरणों में सिर नवाकर कोमल वाणी से कहा, हे श्रांग धनुष को धारण करने वाले, मेरी विनती सुनिए। आपने कुल और सेना सहित रावण का वध किया, त्रिभुवन में अपना पवित्र यश फैलाया। अब मुझ दीन पापी बुद्धिहीन को जातिहीन पर बहुत प्रकार से कृपा कीजिए। अब हे प्रभु, इस दास को भी पवित्र कीजिए तथा इसका घर भी पवित्र कीजिए और वहां चलकर स्नान कीजिए, जिससे युद्ध की थकावट दूर हो जाए। कृपालु खजाना, महल और संपत्ति का निरीक्षण कर प्रसन्नता पूर्वक बानरों को दीजिए। हे नाथ, मुझे सब प्रकार से अपना लीजिए। मुझे साथ लेकर अयोध्यापुरी भी भगवान चलिए, मैं अयोध्यापुरी का दर्शन करूंगा। विभीषण के कोमल वचन सुनते ही भगवान के नेत्र भर आए। भगवान श्री राम ने कहा, हे भाई सुनो, तुम्हारा खजाना और घर सब मेरा ही है, यह बात सच है, पर भरत की दशा याद करके मुझे एक पल कल्प के समान बीत रहा है, क्योंकि तपस्वी वेश में कृष्ण दुबले शरीर से निरंतर मेरा नाम जप रहा है। हे सखा, अगर एक पल भी देर होगा तो भरत फिर ज़िंदा नहीं मिलेगा। यदि अवधि बीत जाने पर जाता हूँ तो भाई को जीता नहीं पाऊँगा। छोटे भाई भरत की प्रति मेरा अपार प्रेम है, उसको स्मरण करके प्रभु का शरीर बार बार पुलकित हो गया। श्री राम जी ने कहा, हे विभीषण, तुम कल्प भर राज्य करना, मन में मेरा निरंतर स्मरण करते रहना, फिर तुम मेरे उस धाम को जाओगे जहाँ संत मुनि जाते हैं। श्री रामचंद्र जी का वचन सुनकर विभीषण जी हर्षित हो गए। ओम श्री सदगुरुदेव भगवान की जय। श्री राम जय राम, जय जय राम। श्री राम जय राम, जय जय राम। राम कथा सुंदर कर तारी, संशय विहग उड़ाव निहारी। राम कथा के ते अधिकारी, जिन कहूँ सतसंग गति अति प्यारी। राम कथा कली बिटप कुठारी, सादर सुन गिरी राजकुमारी। राम नाम के जाप से सकल पाप कटि जाई, जैसे रवि के उदय से अंधकार मिट जाए। बोलिए श्री सदगुरुदेव भगवान की जय। हरि ओम शांति शांति शांति।
परम पूज्य संत swami shraddhanand जी महाराज का सत्संग सबसे पहले सुनने के लिए हमारे YouTube channel यथार्थ वाणी को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन बटन को जरूर दबाएँ।